छः से सात महीने तक जो हार्वेस्टिंग होती रहती है स्ट्रॉबेरी की खेती में। और ये मेरी दूसरी वीडियो है दोस्तों, ये जो जनवरी के महीने में, फरवरी मैंने दूसरी पहले जो वीडियो बनाई थी, उसमें मैंने दिखाया था कि इसकी बुआई कैसे करनी है, पूरा डिटेल वो बताई थी उसमें। आप चैनल पे देख सकते हैं, सब्सक्राइब करके और नई वीडियो पे आए तो आज भी चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा एडवांस फार्मिंग के लिए। और ये मैं आज स्ट्रॉबेरी की जो दोबारा वीडियो बना रहा हूँ, आपको दिखा रहा हूँ। और ये सात महीने तक, करीबन छः से सात महीने तक हार्वेस्टिंग लगातार इसमें चलती है। और आप देख सकते हैं कि मई के महीने में, मई के महीना है और जून के में भी जो इसमें हार्वेस्टिंग हो गई। यानी कि इन्होंने बुआई की थी की थी सितंबर में, और सितंबर में बुआई करने के बाद हार्वेस्टिंग स्टार्ट हो गई थी इसमें दिसंबर के महीने में। और अब भी ये लगातार यहाँ पे जो हार्वेस्टिंग हो रही है मई जून के महीने में। और जून के बाद जो ये दूसरी जो इसमें फ़सल लगाने जा रहे हैं, वो फ़सल वो हरी चरी जो नहीं चलेगी दो महीने में, उसमें भी बहुत ही बढ़िया मुनाफा जो किसान भाई लेंगे। और अभी तक जो इसमें थोड़ा हार्वेस्टिंग में थोड़ा जो इसमें दिक्कत आती है कि इसमें तो थोड़े कीड़े लग जाते हैं मई और गर्मी के मौसम में, क्योंकि ये थोड़े टेम्परेचर इसको कम चाहिएगा तो इसलिए गर्मी के मौसम में थोड़ा जो इसमें प्रोडक्शन थोड़ा डाउन चला जाता है, लेकिन रेट जो इसमें वो हाई फाई रेट मिलता रहता है, क्योंकि अभी मई की जून के महीने में छः सौ सात सौ रुपये किलो जो इसका मार्केट में रेट है, और जनवरी जब थोड़ा ठंड होती है जनवरी फरवरी में तो इसका रेट तीन सौ साढ़े तीन सौ रुपये किलो वो आसानी से वो मिल जाता है। तो एक एकड़ इनका खेत है किसान भाई का, और इन्होंने करीबन अब तक सात आठ लाख लाख रुपए की जो इन्होंने स्ट्रॉबेरी यहाँ पे जो हार्वेस्टिंग यहाँ से कर चुके हैं। और अभी कोई कोई दिक्कत भी नहीं आ रही है इसमें खेती में कोई रोग इसमें ज़्यादा नहीं है। कीड़े की जो स्प्रे वो थोड़ा कम कर रखी है इन्होंने, क्योंकि हार्वेस्टिंग अभी थोड़ा लेट कर रहे हैं। बहुत ही अच्छी जो ये फ़सल है और, और कोई भी आप फ़सल बो रहे हो तो स्ट्रॉबेरी की जो खेती आप एक बार कर करके देख सकते हैं, बहुत ही अच्छी जो खेती इसकी होती है। पूरी डिटेल हमारे चैनल पे है। दूसरी वीडियो हमने बनाई थी स्ट्रॉबेरी की जो फुल के, के, के अब इसमें बुआई करनी है, क्या क्या खाद डालने हैं, पूरी डिटेल वीडियो है। और उसमें भी आज हम दिखा रहे हैं आपको मई मई के महीने में आज अट्ठाईस उनतीस मई है। और आप देख सकते हैं किस तरीके से टेम्परेचर भी यहाँ पे अड़तीस चालीस है, उसके बावजूद यहाँ पे बहुत ही अच्छे तरीके से जो हार्वेस्टिंग का दूसरा प्लॉट में भी दिखा रहा हूँ आपको, दूसरे प्लॉट में भी इससे भी अच्छी जो हार्वेस्टिंग हो रही है। और ये यहाँ पे जो इन्होंने पिन्नी लगाई थी इस पर जो मेड़ पे वो हटा दी है फ़िलहाल में, क्योंकि एक महीना इन्हें और चलानी है बस ये, उसके बाद ये इसका जो दूसरी तैयारी करेंगे खेत की। और ये इनका जो एक महीने बाद जो बुआई की थी, यानी कि ये नवंबर में बुआई की थी, ये वाली हार्वेस्टिंग इसमें ज़बरदस्त चल रही है, अभी दिखा रहा हूँ आपको। इसमें बहुत ही अच्छे तरीके से जो हार्वेस्टिंग कर रहे हैं अपनी स्ट्रॉबेरी की। और इसमें अब भी लगातार प्रोडक्शन बहुत अच्छा आ रहा है और सात सौ रुपये किलो इनकी जो वहाँ पे दिखा देख रहे हो आपके हार्वेस्टिंग चल रही है। और दूसरी तरफ और जिनका दो एकड़ खेत है तो बहुत ही यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा जो स्ट्रॉबेरी की खेती की जाती है, टेम्परेचर भी यहाँ पे जो ये देख लो भाई कितनी अच्छे तरीके से मई के महीने में इतनी ज़्यादा स्ट्रॉबेरी लगना कोई मामूली बात नहीं है। बहुत ही अच्छी जो इनकी जो ये खेती कर रहे हैं, इससे प्रोडक्शन ले रहे हैं। तो छः सात महीने तक लगातार करना बहुत ही अच्छी बात है। इसमें फूल देखो किस अच्छे तरीके से फूल आ रहे हैं अभी, यानी कि जनवरी इसमें जो जून के महीने में बहुत ही अच्छी जो ये प्रोडक्शन यहाँ पे जो लेंगे। तो ये मैं दिखा रहा हूँ आपको, ये फूल यहाँ पे आ रहे हैं और बहुत ही अच्छी जो स्ट्रॉबेरी यहाँ पे लगी हुई है, बहुत ही अच्छी ये फूल आ रहे हैं लगातार। और अभी ये मई के जून के बाद भी जो इसमें हार्वेस्टिंग कर सकते हैं, लेकिन ये बता रहे हैं कि जून के महीने में हम इनको जो जुताई करके जो अगली तैयारी करेंगे, ये दो महीने में, यानी कि जून जुलाई में जुलाई अगस्त के महीने में चरी की बुआई करेंगे, उसमें भी अच्छा मुनाफा लेंगे दो महीने में, और उसके बाद सितंबर के महीने में दोबारा से जो इसकी खेत की तैयार करें बुआई करेंगे। तो दोस्तों हमारी वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो लाइक कीजिएगा। जय हिंद, जय भारत।